हेलो फ्रेंड्स, CivilsTap के यूट्यूब चैनल के ऊपर आपका बहुत बहुत स्वागत। मेरा नाम है अविनाश अग्रवाल और यह है जिज्ञासा वीडियो सीरीज़ का एक नया वीडियो। जिज्ञासा हमारी daily current affairs based MCQ series है, जिसके माध्यम से आपके सामने ऐसे क्वेश्चन ला रहे हैं जो UPSC Prelims 2020 के अंदर आपको पूछे जा सकते हैं। Hindu, Mint, PIB, Indian Express, PRS, Business Standard ये इंपॉर्टेंट सोर्सेज हैं। इन्हीं इंपॉर्टेंट सोर्सेज के अंदर से हम UPSC रेलेवेंट आर्टिकल्स चुनते हैं और उन चुने हुए आर्टिकल्स में से क्वेश्चंस बना के आपके सामने ला रहे हैं। आपको जिज्ञासा डेली बेसिस पे देखनी चाहिए। पांच इंपॉर्टेंट न्यूज़पेपर आर्टिकल्स पांच नए क्वेश्चंस के माध्यम से आपको सिखा दिए जाएंगे, सॉल्व करवा दिए जाएंगे, नोट्स बनवा दिए जाएंगे, सो that कि एग्जाम में जो सौ में से पैंतीस चालीस सवाल Current Affairs के आने वाले हैं उन सवालों को आप सही ढंग से टैकल कर सके। ट्वेंटी सिक्स्थ मई की ये जिज्ञासा है। पीछे की सारी जिज्ञासा एज वेल एज आगे की सारी जिज्ञासा आपको देखनी चाहिए। छोटा सा टाइम इन्वेस्टमेंट है, बीस पच्चीस मिनट में उसका आपका पूरा पूरा फायदा मिलेगा in the examination. Stay home, stay safe, stay online. आप अपने अपने फैमिली, अपने कम्युनिटी, अपने सोसाइटी, अपने पूरे कंट्री का ख्याल रखना, अपनी तैयारी का भी ख्याल रखिए, खुद को सेफ रखिए, सबको सेफ रखिए, जो भी आपकी तैयारी है उसको भी सेफ रखिए। आप हमारे साथ जो है ऑनलाइन बड़े आराम से तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि हमने आपके लिए क्रैश कोर्सेज लॉन्च कर रखे हैं। हमने आपके लिए static plus current affairs crash course launch करा हुआ है। परिश्रम 2020 current affairs test series launch करी हुई है। Only static Crash Course भी अवेलेबल है। Crash Course के इंडिविजुअल सब्जेक्ट्स भी आप जो है ले सकते हैं यदि आपका कोई भी सब्जेक्ट वीक है, चाहे Geography हो, इकोनॉमी हो, पॉलिटी हो, हिस्ट्री हो या फिर साइंस एंड टेक्नोलॉजी हो। कोई भी सब्जेक्ट ऐसा है जो आपको डरा रहा है, परेशान कर रहा है, मार्क्स कम देने लग रहा है, दिक्कत ज़्यादा देने लग रहा है, इस प्रकार के सब्जेक्ट को आप हमारे साथ तैयारी कर सकते हैं एट ओनली फोर्टीन नाइन्टी नाइन, यानी कि चौदह सौ निन्यानवे केवल के अंदर आपको सारे नोट्स, सारे वीडियो, सारे टेस्ट, सारे क्वेश्चन, सारे सब कुछ मिल जाने वाले हैं रिलेटेड टू these subjects. आपको इन सब्जेक्ट से रिलेटेड जो इनके डेमो videos है वो आपको हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर जाकर देखनी चाहिए और उन videos को देखने के बाद आपको उन videos से प्यार हो जाएगा और मैं आपको गारंटी दे सकता हूं कि आपको बड़ा मजा आने वाला है हमारे साथ इन सब्जेक्ट्स को पढ़ने का। सारे सारे चीज़ों का डिटेल आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप जाकर देखेंगे, पूरा पूरा डिटेल आपको मिल जाएगा। हम आपके लिए mains crash course as well as foundation course twenty twenty one launch करने वाले हैं। जो मेंस Crash Course रहेगा वो आपको ट्वेंटी ट्वेंटी के एग्जाम में मदद करेगा और जो फाउंडेशन कोर्स रहेगा वो आपको ट्वेंटी ट्वेंटी वन के एग्जाम के अंदर मदद करेगा। फाउंडेशन कोर्स के अंदर हम आपको सारी सारी चीज़ें देने वाले हैं, पूरा स्टैटिक, पूरा एसे राइटिंग, पूरा सारी चीज़ें, Current Affairs, हर चीज़ आपको प्रोवाइड करने वाले हैं। इसके बारे में अनाउंसमेंट दीपक सर जो है बड़े शॉर्ट टाइम के अंदर करने वाले हैं। उस अनाउंसमेंट का आपको वेट करना चाहिए, राइट। जो जिज्ञासा के अंदर मैं आपको क्वेश्चंस पूछता हूँ तो मैं आपको कुछ होमवर्क के क्वेश्चंस देकर छोड़ता हूँ। कुछ होमवर्क के क्वेश्चंस बहुत शानदार ढंग से कुछ स्टूडेंट्स आंसर कर रहे हैं इंडिया बेसिस के ऊपर और मैं उनका नाम लेता हूँ, उन अच्छे अच्छे स्टूडेंट्स का नाम लेता हूँ। मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आज कम से कम दस नए लोगों के मैं नाम लेने वाला हूँ और जो नाम नए हैं, जो मैं पहली बार ले रहा हूँ, वो लोग मुझे अपॉर्चुनिटी दे कि अगले दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस दिन तक मैं उनका नाम कंटिन्यूसली लूँ। तो जो भी मेरे पूछे गए एडिशनल क्वेश्चंस हैं उनको आप नोट डाउन करके रखिए, वो आप होमवर्क के तौर पर करिए और उसको जो है आप कमेंट करके बता दीजिए। इतने प्रोसेस के अंदर वो आपको याद हो जाएगा और अगर एग्जाम के अंदर उसमें से चार सवाल आ गए, बहुत बड़ी बात हो जाएगी, राइट। सागर सिद्धू, यशिका कश्यप, विजय लक्ष्मी, बबुला कुमार साहू, यश सिन्हा, कुणाल कांत, नरेंद्र चौधरी, रोहित कुमार, राजेश चौधरी, श्रद्धा रानी, रंजीता कोलेकर, जियाउल हसन, अंकित भारद्वाज, सचिन श्रीवास्तव, बादल कैलाश यादव, मानसी नागर, विवेकानंद पंत, अखंड दुबे, आशुतोष सिंह, के दिव्य रंजन, शुभम वागले, सुमित, रोहन, अल्पना सिन्हा, मनिंदरजीत, सौरभ, संतोष वसावा, आयुष श्रीवास्तव, मयंका, प्रशांत वार्ष्णे, चिन्मय चोपड़ा, KGF chapter 2, Manish Sinha, Chibaka Gupta, Vishesh Katharia, Komal Kanungo. बहुत सारे नए नाम है। कोमल का नाम नया है, केजीएफ का नाम नया है, चिन्मय का नाम नया है, बहुत सारे नए नाम है। मैं आप सबको रिक्वेस्ट करूंगा जिनके भी नाम मैंने पहली बार लिए हैं, राइट, संतोष का नाम नया लग रहा है, बादल का नाम नया है, जितने भी लोगों के नाम नए हैं, मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग सब रेगुलरली हमारे साथ जुड़िए, रेगुलरली हमारे साथ पार्टिसिपेट करिए, आपको लर्निंग में बहुत मजा आएगा। आज के टॉपिक्स मैंने आपके सामने रख दिए हैं। Image programme, recombinant adenovirus type 5 vector, project reunion, silver fish, Down syndrome, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है जो एग्जाम के हिसाब से हमारे को मालूम नहीं होने चाहिए। चलिए इन टॉपिक्स का डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। पहला क्वेश्चन मैंने आपके सामने रखा है, with reference to the image programme sometimes mentioned in news, consider the following statements. Image programme के बारे में दो स्टेटमेंट आपको दे रखे हैं, आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। It is an initiative of the Indian Medical Association in Andhra Pradesh, it is aimed at biomedical waste treatment and disposal. दो सिंपल से स्टेटमेंट आपको दिए हैं रिगार्डिंग इमेज प्रोग्राम। UPSC अलग अलग प्रकार से क्वेश्चन पूछती है आपको, दो स्टेटमेंट बेस्ड, तीन स्टेटमेंट बेस्ड, चार स्टेटमेंट बेस्ड, सीधा ABCD based, match the following based, हर प्रकार के क्वेश्चंस को हम टैकल करना चाहते हैं आपके साथ जिज्ञासा में। सिंपल क्वेश्चन आपको पूछा है इमेज प्रोग्राम के बारे में, यदि आता है तो अटेम्प्ट जरूर करिए। कौन से स्टेटमेंट्स करेक्ट है ये आपको बताना है। जो भी आपका आंसर है उसको आप लॉक करेंगे। आंसर आपके सामने रख रहे हैं। आंसर इस क्वेश्चन का है B, it is aimed at biomedical waste treatment and disposal. बिल्कुल सही बात है, लेकिन पहले स्टेटमेंट में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है। पहले स्टेटमेंट में प्रॉब्लम ये है कि ये जो प्रोजेक्ट है ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है so far as bio waste management is concerned. Indian Medical Association इससे जुड़ी हुई है, बट ये प्रोजेक्ट आंध्र प्रदेश के अंदर नहीं, केरला स्टेट के अंदर जो है इंप्लीमेंट होने लग रहा है। पॉइंट ऐसा है कि बायोमेडिकल वेस्ट जनरेट होगा secondary school leaving certificate exam plus one plus two examination centres के अंदर, और उन सेंटर्स के अंदर उस बायोमेडिकल वेस्ट को कलेक्ट करना, उसको प्रॉपरली ट्रीट करना, डिस्पोज ऑफ कर देने की जो जिम्मेदारी है, वो सारी सारी चीज़ों का काम करने के लिए हमने प्रो इमेज प्रोग्राम को एस्टेब्लिश करा है। इमेज का फुल फॉर्म मैंने आपके सामने रखा है, Indian Medical Association goes eco friendly. ये एक biomedical waste treatment disposal project है जो कि under the leadership of Indian Medical Association करा जाने वाला है। इसी पॉइंट के ऊपर मैं आपको दूंगा सिंपल सा होमवर्क। इंडियन मेडिकल एसोसिएशन कब एस्टेब्लिश हुई थी, क्यों एस्टेब्लिश हुई थी, हेडक्वार्टर्स उसका कहाँ है, क्या उसका मैंडेट है, क्या उसका स्ट्रक्चर है, ये चार पांच चीजें आपको मालूम होनी चाहिए। It is an important institution in India. इसके ऊपर यदि UPSC ने क्वेश्चन पूछा तो it will be a difficult question to answer, क्योंकि जनरली ना तो कोई किताब में पढ़ाया जाता है, ना कोई Current Affairs के अंदर बहुत ज्यादा इसके बारे में बात करी जाती है। लेकिन अगर क्वेश्चन आ गया इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के ऊपर तो ये नामी गिरामी बॉडी है, इंपॉर्टेंट बॉडी है, इसके बारे में आपके पास पूरी जानकारी होनी चाहिए।
तो देख लीजिए, जो करला, केरला का स्टेट ब्रांच है इंडियन मेडिकल एसोसिएशन का, उन्होंने एस्टेब्लिश करा है इमेज, राइट। और आप बेसिक आइडिया तो समझ ही चुके हैं, बायोमेडिकल वेस्ट ट्रीटमेंट के हिसाब से हमारे को सारा सारा काम करना है। केरला मॉडल के तौर के ऊपर रिनाउंड तरीके से ये काम होने लग रहा है, बायोमेडिकल वेस्ट को इकट्ठा करके प्रॉपरली मैनेज करा जाने लग रहा है। आपको याद होगा कि कुछ ही दिनों पहले मैंने आपसे बायोमेडिकल वेस्ट के बारे में पूरी डिटेल के अंदर चर्चा करी थी जिज्ञासा के अंदर, वो मैं रिविजन भी आपका भी करवाने वाला हूँ। Common biomedical waste treatment facility तैयार करी जाने वाली है, साइंटिफिकली सेग्रीगेट करा जाने वाला है, सारे वेस्ट को ट्रांसपोर्ट करा जाने वाला है टुवर्ड्स these common facilities और उनको एज पर नॉर्म्स ट्रीट करा जाने वाला है, राइट। जो बायोमेडिकल वेस्ट रूल्स है वो आज़ादी देते हैं, अपॉर्चुनिटी देते हैं बायोमेडिकल वेस्ट जनरेटर को कि वो कॉमन ट्रीटमेंट फैसिलिटी का फ़ायदा उठा ले। कोई कॉमन फैसिलिटी नियर बाय है तो उसका फ़ायदा उठा ले, नहीं तो बायोमेडिकल वेस्ट रूल्स ये भी कहते हैं कि जो फैसिलिटी के अंदर से बायोमेडिकल वेस्ट जनरेट हो रहा है वो खुद की जो ट्रीटमेंट फैसिलिटी है वो भी बना सकते हैं। सारी सारी चीज़ों के अंदर सुविधा करके दे रखी है in the biowaste management rules. अगर मैं इन रूल्स के बारे में एग्जैक्टली आपको बताऊं तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि मैंने पहले भी डिस्कस करे थे और वापस आपके सामने रख रहा हूं। जो 2016 की ये रूल्स है, so we want to phase out the use of chlorinated plastic bags, gloves and blood bags within two years. ये 2016 के अंदर की बात थी, राइट। प्री ट्रीटमेंट करना है, ट्रेनिंग प्रोवाइड करनी है, बारकोडिंग सिस्टम करना है ताकि जो भी कचरा निकलने लग रहा है उसको सिस्टमेटिकली हम ट्रैक कर सके। एनुअल रिपोर्ट पब्लिश करनी है हमारे को। जो एग्जिस्टिंग इंसिनरेटर्स है जिसके अंदर कचरे को जला दिया जाता है उनको जो है अचीव करना है स्टैंडर्ड्स और retention time in secondary chamber, ताकि पूरा पूरा प्रॉपर जो है जो कंबशन होना चाहिए वो हो। मैंने आप लोगों को होमवर्क भी दिया था कुछ टाइम पहले, डाइऑक्सिन्स क्या होते हैं, फ्यूरान्स क्या होते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको याद है कि डाइऑक्सिन्स और फ्यूरान्स क्या होते हैं, क्योंकि ये होमवर्क आपने करके कमेंट भी करा था जिज्ञासा के अंदर। जिस बच्चों ने जिन बच्चों ने नहीं कमेंट करा तो उनसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि डाइऑक्सिन्स फ्यूरान क्या होता है ये आप निकाल के कमेंट करिए। It is a very very important thing, we have discuss this earlier in Jigyasa as well. Biomedical waste को हमने क्लासीफाई कर रखा है into four categories instead of ten. तो पहले टेन कैटेगरीज थी, उसको बाद में हमने फोर कैटेगरीज में ये कर रखा है, डिवाइड कर रखा है। प्रोसीजर कर दिया है हमने आसान टू गेट ऑथराइजेशन, राइट। उसको ऑथराइजेशन लेना हमने सारी चीज़ों को आसान कर दिया है। ऑटोमेटिक ऑथराइजेशन मिलेगा बेडेड हॉस्पिटल्स के लिए। वैलिडिटी ऑथराइजेशन का जो है, राइट, काफ़ी लंबे टाइम तक रहेगा, synchronise with the validity of the consent orders of bedded health care facilities, right. No occupier shall establish on site treatment and disposal facility. अगर आपके नज़दीक कॉमन डिस्पोजल फैसिलिटी है तो आप खुद की डिस्पोजल फैसिलिटी नहीं करोगे। आपके पास अगर कॉमन वेस्ट मैनेजमेंट फैसिलिटी है नियर बाय तो आप खुद की वेस्ट मैनेजमेंट फैसिलिटी तैयार नहीं करोगे। ये रूल्स ने साफ साफ कह दिया है। सारी चीज़ें पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको इमेज प्रोग्राम क्या होगा, अगर सिंपल क्वेश्चन UPSC ने पूछा तो आपके लिए बहुत ज़्यादा आसान होना चाहिए इसको टैकल करना। इंडियन मेडिकल एसोसिएशन सही बात है, बायोमेडिकल वेस्ट ट्रीटमेंट सही बात है, आंध्र प्रदेश गलत बात है, यहाँ पर केरला होना चाहिए था। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये चीज़ है, राइट। इंडियन मेडिकल एसोसिएशन से रिलेटेड होमवर्क आप ज़रूर करेंगे। देख लीजिए कलर कोडिंग भी मैंने आपको बता रखी है।
Yellow plastic bags, right, incineration, deep burial, ये ऑप्शंस हमारे पास है। Red disinfected containers, plastic bags, right, इसको हम ऑटोक्लेव कर सकते हैं, माइक्रोवेव कर सकते हैं, केमिकल ट्रीटमेंट दे सकते हैं। Blue white translucent colour coding अगर है तो plastic bags puncture proof container है, राइट, टाइप ऑफ कंटेनर्स, इसको हम ऑटोक्लेव कर सकते हैं, माइक्रोवेविंग कर सकते हैं, केमिकल ट्रीटमेंट, डिस्ट्रक्शन, शेडिंग कर सकते हैं। या फिर ब्लैक कलर की हमारी कलर कोडिंग है, यानी कि प्लास्टिक बैग है, डिस्पोजल इन सिक्योर्ड लैंडफिल। तो अलग अलग कैटेगरी ऑफ वेस्ट को जो है हम लोग अलग अलग कलर की बैग के अंदर डालते हैं, बंद करते हैं और उसको उसी हिसाब से ट्रीट करते हैं। यहाँ पर आपको एक चीज दिखाना चाहता हूँ, label for biomedical waste containers and bags, label के ऊपर बताया जाता है बायो हैजार्ड सिंबल, यानी कि ये खतरनाक हो सकता है, ये बायो हजार्ड है, राइट। बायो यानी कि लिविंग ऑर्गेनिज्म से रिलेटेड, हजार्ड यानी कि खतरा, राइट। एंड इसको हम कह रहे हैं साइटो, साइटोटॉक्सिक हजार्ड सिंबल भी हमने लगा रखा है। इसी पॉइंट के ऊपर मैं आपको सिंपल डेफिनेशन बताना चाहता हूँ साइटोटॉक्सिक टॉक्सिक का क्या है कि anything which is poisonous to a cell is called cytotoxic. लेकिन फिर भी मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस वर्ड साइटोटॉक्सिक को खुद ब खुद गूगल करिए और देखिए कि साइटोटॉक्सिक का, साइटोटॉक्सिसिटी का क्या डेफिनेशन, क्या अंडरस्टैंडिंग आप लोग डेवलप करने लग रहे हैं। मैंने तो आपको एक लाइन के अंदर समझा दिया कि साइटोटॉक्सिसिटी का मतलब टॉक्सिसिटी टू सेल्स, राइट। लेकिन फिर भी आप उसको थोड़ा सा गूगल मार के देखिए कि उसके अंदर आपको क्या पढ़ने को मिल रहा है और अच्छी अच्छी बातें निकालकर आप उसके अंदर से कमेंट जरूर करिएगा। ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है हिंदू डेट मई 25 का, जो आपके सामने कवर करवाया गया है। यही चीज़ हमने आपको मेंस फॉडर के अंदर भी प्रोवाइड करी है, क्योंकि कोरोना के चलते हुए, सारी चीज़ों के चलते हुए बायोमेडिकल वेस्ट कितना ज़्यादा बड़ा प्रॉब्लम बन चुका है या बनने वाला है आगे चलते हुए, ये चीज़ हम इमेजिन भी नहीं कर सकते। लोग gloves, face masks, PPE kits, इतना सारा सब लोग सब लोग यूज़ करने वाले हैं, वो लाइफ का एक पार्ट बन जाने वाला है। As a result of which biomedical waste is going to play a very very crucial role going ahead. इसको हमारे को बढ़िया ढंग से टैकल करना है। इससे रिलेटेड 2018 के अंदर क्वेश्चन भी आया था, what are the impediments in disposing the huge quantities of discarded solid wastes which are continuously being generated, how do we remove safely the toxic wastes that have been accumulating in our habitable environment. आप जानते हैं कि GS3 के अंदर 2018 के अंदर ये क्वेश्चन इस प्रकार से आ चुका है पोल्यूशन डिग्रेडेशन के ऊपर। आपको मैं फुल आइडिया देने लग रहा हूं, because of corona, because of all of these things, biomedical waste की तादाद बढ़ते जाने वाली है। उसको टैकल करने के लिए हमारे को बहुत अच्छे और सख्त कदम उठाने की ज़रूरत है। ये मेंस फॉडर की शीट को आपको प्रिंट आउट करके GS3 की फाइल के अंदर लगा के रखना चाहिए। आपको UPSC ने पूछा कि बायोमेडिकल वेस्ट के प्रॉब्लम को कैसे टैकल करना चाहिए, तो अपने खुद के इनोवेटिव आइडियाज़ देने के पहले सरकार के रूल्स के आइडियाज़ दीजिए और बोले कि इन्हीं लोगों को, इन्हीं रूल्स को अगर फॉलो कर लिया तो आधे से ज़्यादा काम तो यहीं पर सॉल्व हो जाएगा और कुछ करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। तो इस प्रकार से आपको इन चीज़ों के बारे में अवेयरनेस, अंडरस्टैंडिंग और अप्रिसिएशन रहना चाहिए। Moving ahead to question number 2, recombinant adenovirus type 5 news में देखा गया है, क्या है ये? Which of the following statements best describes the term recombinant adenovirus type 5 often seen in news? It is a disease resilient gene introduced in genetically mod-, modified cotton. It is a vector used to carry Glycoprotein in vaccine development for coronavirus. It is a new mutated strain of coronavirus with high death potential. It is a strain of virus which causes tuberculosis. Recombinant adenovirus type 5 क्या है? जो भी आपका आंसर उसको आप लॉक करेंगे। आंसर आपके सामने रख रहे हैं। आंसर इस क्वेश्चन का है बी। ये वेक्टर है which is used to carry glycoprotein in vaccine development for corona virus. Basic बात ये है कि ये एक ऐसा वायरस है, ये एक ऐसा स्ट्रेन है जो कि कोरोना वायरस के वैक्सीन को डेवलप करने के अंदर हमारे को हेल्प करने लग रहा है। ट्रायल्स चलने लग रहे हैं, phase one trials using single dose of vaccine that uses recombinant adenovirus type 5 vector. तो रिकॉम्बिनेंट वर्ड मैंने आपके साथ अभी कुछ दिनों पहले की, कुछ हफ्तों पहले की जिज्ञासा के अंदर मैंने आपके साथ 8, 9, 10 प्रकार के वैक्सीन्स डिस्कस करे थे और मैंने आपसे रिक्वेस्ट करके कहा था कि वो सारे वैक्सीन्स के टाइप्स को आप लोग याद कर लीजिएगा और कमेंट करके बाद में बताइएगा कि वो कौन से कौन से वैक्सीन्स के टाइप के हैं। उनमें से एक वैक्सीन टाइप था रिकॉम्बिनेंट। मैं आप सबसे वापस से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप अपने पुराने नोट्स को रिवाइज करिए और उनके अंदर से एक एक लाइन हर वैक्सीन के बारे में बताइए, क्योंकि मैंने 8-10 टाइप्स ऑफ वैक्सीन आपको बताए थे, उनमें से एक था रिकॉम्बिनेंट टाइप का वैक्सीन। तो इसके अंदर हम क्या कर रहे हैं कि एडेनोवायरस को ले रहे हैं। हमने एक जिज्ञासा बनाई थी कुछ महीनों पहले जिसमें हमने आपके साथ एडेनोवायरस, राइनोवायरस और एंटेरोवायरस, ये तीनों वायरसेस के बारे में बात करी थी। ये कॉमन कोल्ड प्रकार के वायरसेस हैं। तो रिकॉम्बिनेंट एडेनोवायरस टाइप 5 वेक्टर को हम यूज कर रहे हैं जेनेटिक मटेरियल, जो कि देखो बेसिक बात मैं आपको लेमैन टर्म्स के अंदर सिंपल बताऊं तो ये एडेनोवायरस को हमने पकड़ा, इसके साथ हमने जोड़ा कोरोना वायरस के ऊपर दिखने वाला स्पाइक टाइप प्रोटीन और दोनों चीज को उठा के डाल दिया हमने बॉडी के अंदर। एकदम लेमैन टर्म्स के अंदर बोल रहा हूँ, बायोटेक्नोलॉजी के स्टूडेंट्स बुरा ना माने, राइट, लेकिन समझता ऐसे हूँ, समझाता ऐसे हूँ ताकि समझ में याद आ जाए और आपको भी याद रह जाए। तो हमने क्या करा कि दोनों चीजों को कंबाइन करा। रिकॉम्बिनेंट अंग्रेजी का शब्द है, हमने कंबाइन करा एडेनोवायरस टाइप 5 वेक्टर को जेनेटिक मटेरियल जो spike glycoprotein of novel corona virus है, और ये प्रकार का रिकॉम्बिनेशन उठा के हमने बॉडी में डाल दिया। ये सेफ, वेल टॉलरेटेड पाया गया है। ये इम्यून रिस्पॉन्स जनरेट करने लग रहा है अगेंस्ट द वायरस, क्योंकि बॉडी को कॉमन कोल्ड के वायरस से जूझना तो आता ही है बचपन से, राइट। तो ये आपको दे दिया टाइटल, ये आपको दे दिया डिस्क्रिप्शन। ये वेक्टर है दैट कैरीज, जैसे वेक्टर होता है ना, मच्छर आ जाता है मेरे को काट लेता है, तो वो वेक्टर बॉर्न डिजीज बोलते हैं ना कि वो वेक्टर आया उसने मेरे को काट लिया, मतलब उसने लाके डिजीज मेरे को दे दी। तो ये वेक्टर को हम लोग यूज करने लग रहे हैं that carries the genetic material that codes for spike glycoprotein of novel corona virus. तो बॉडी को दिखा रहे हैं कि देखो ये बॉडी एडेनोवायरस है, देखो बॉडी इसके साथ हमने स्पाइक जोड़ के भेजा है, तो अगली बार बॉडी स्पाइक देखेगी तो समझ जाएगी कि हाँ ये कोरोना वायरस है, इससे हमारे को जूझना है। तो एक चाइनीज बेस्ड कंपनी और एक कनेडियन ऑर्गेनाइजेशन मिलकर ये पूरी पूरी टेस्टिंग करने लग रहे हैं recombinant novel corona virus vaccine की, जिसको प्यार से AD5 nCoV भी कहा जाने लग रहा है, राइट। इसको बॉडी के अंदर एंटर करा जाएगा, ये सेकंड फेज के अंदर जाने लग रही है। इंपॉर्टेंट कंटेंडर है, ये इलाज बन सकता है। एक बार इलाज बन गया तो कोविड नाइन्टीन की छुट्टी हो सकती है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है जो मैंने आपको पूरा समझाया है।
और रिक्वेस्ट करके सबको बोल रहा हूँ कि रिकॉम्बिनेंट वैक्सीन्स क्या होती है उसका डेफिनेशन एटलीस्ट उतना तो निकाल के देना ही है। और अच्छे स्टूडेंट्स पुराने नोट्स के अंदर जाएंगे और छः सात आठ नौ जितनी भी टाइप्स ऑफ वैक्सीन्स मैंने पढ़ाई है टोटल टोटल के बारे में एक एक लाइन बताएंगे। और एडेनोवायरस, राइनो वायरस और एंटेरो वायरस के ऊपर दो दो तीन तीन लाइनें देना आप लोगों को चाहिए, पक्का चाहिए, क्योंकि इसके बारे में अगर बात होने लग रही है तो UPSC इसके ऊपर क्वेश्चन आपको पूछ सकती है और मैं चाहता हूँ कि आपका क्वेश्चन फिर राइट चला जाए। पूरा डिटेल दे रखा है कि vaccine was found to generate neutralising antibodies, right. तो एंटीबॉडीज का मतलब क्या होता है वो भी डिस्कस हमने कर रखा है। ये जूझने के अंदर हेल्प करती है, डिजीज को मार देने के अंदर हेल्प करती है, पैथोजन को किल करने के अंदर हेल्प करती है। The antibody response to the vaccine in the high dose group was slightly greater. तो ज़्यादा एक्सपेरिमेंट के डिटेल्स के अंदर नहीं जाएंगे क्योंकि UPSC हमारे को ये सब पूछने नहीं वाली है, लेकिन ये सब टर्म्स हमारे को मालूम होने चाहिए कि टी सेल, एंटीबॉडीज, पहले हमने ये सारी चीज़ों को डिस्कस कर रखा है। ये बॉडी को हेल्प करते हैं हर प्रकार के पैथोजन से जूझने के लिए, एंटीबॉडीज और टी सेल वगैरह वगैरह, राइट। तो हिंदू का ये डेटेड मे ट्वेंटी थर्ड का आर्टिकल है जिसके अंदर से मोस्ट इंपॉर्टेंट चीजें मैंने आपके सामने रख दी है कि क्या करा जाने लग रहा है A D five N C O V के बारे में, क्या रोल एडेनोवायरस प्ले कर रहा है, क्या रोल रिकॉम्बिनेंट प्रकार की वैक्सीन रोल प्ले करने लग रही है। तो रिकॉम्बिनेंट एडेनोवायरस टाइप फाइव क्या है, ये आपका vector use to carry glycoprotein in vaccine development for corona virus. Answer आपका बन जाता है बी। उम्मीद करता हूं कि आपने होमवर्क को नोट डाउन कर लिया है और उसको आप लोग अच्छे से कमेंट करने वाले हैं और सारे नए लोग पक्का करने वाले हैं। क्वेश्चन थ्री आसान क्वेश्चन है। रीयूनियन, रीयूनियन हमने बहुत बार पढ़ रखा है। Project Reunion recently seen in the news is best described by which of the following statements. Reunion का नाम हमने कई बार सुन रखा है। ये रिहेबिलिटेशन प्रोजेक्ट है for all the cyclone affected districts in Odisha. ये डिजास्टर मैनेजमेंट ड्रिल प्रोग्राम है कंडक्टेड बाय इंडियन नेवी। ये ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस है by Indian government to the Reunion Islands. कई बार नाम सुना है हमने रीयूनियन आइलैंड्स का। ये नया एप्लीकेशन डेवलपमेंट प्लेटफॉर्म है by the software company Microsoft. तो प्रोजेक्ट रीयूनियन क्या है ये आप डिसाइड करके बता दीजिए बड़े तेजी से। जो भी आपका आंसर उसको आप लॉक कर दीजिए। आंसर इस क्वेश्चन का है डी। देखिए अगर किसी ने रीयूनियन आइलैंड लगाया है तो मेरी बातों में फंस गया है। स्टार्टिंग से मैं बोलना चालू कर दिया, अरे रीयूनियन तो हम जानते हैं, रीयूनियन तो हम जानते हैं। और रीयूनियन वर्ड हमने पढ़ा है आइलैंड के संदर्भ के अंदर। हमने रीयूनियन आइलैंड के बारे में कई बार बात करी कि इंडियन ओशन के अंदर आइलैंड है, फ्रांस की बिलोंगिंग वाला आइलैंड है, फ्रांस का उसके ऊपर जो है कंट्रोल है और इंडिया और फ्रांस ने रीयूनियन आइलैंड के ऊपर जो है साथ में मिलकर नेवल एक्सरसाइजेज, मिलिट्री एक्सरसाइजेज भी करी है। सारी सारी चीज़ें हमने रीयूनियन आइलैंड के बारे में कई बार पढ़ रखी है, लेकिन इसका नाम ही ऐसा है कि आप उसमें शायद फंस जाते थे, लेकिन ये रिलेटेड टू माइक्रोसॉफ्ट है। तो माइक्रोसॉफ्ट ने एक बेसिक डेवलपमेंट करा है, राइट। उन्होंने ये डिसाइड करा है कि जो बेसिक मैं आपको सिंपल लेमैन टर्म्स के अंदर बताऊं तो मेरे पास विंडोज़ टेन है, विंडोज़ का फ़ोन है, विंडोज़ का लैपटॉप है, अलग अलग प्रकार की विंडोज़ है, राइट। हर अलग अलग प्रकार की विंडोज़ के अंदर अलग अलग प्रकार के ऐप चलने लग रहे हैं। तो कंपेटेबिलिटी ऑफ ऐप्स रहना चाहिए कि मेरा ऐसा नहीं होना चाहिए कि ये ऐप इधर चल रहा है लेकिन ये ऐप इधर नहीं चल रहा है, वो ये ऐप ये ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ चल रहा है लेकिन ये ऐप उस ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ नहीं चल रहा है। लेमैन टर्म्स के अंदर मैं आपको बताऊं तो मेरे को टेंशन नहीं होना चाहिए, राइट।
तो आइडिया क्या है प्रोजेक्ट रीयूनियन का कि वो want to unify the app development process for all the current and future apps for over one billion window devices. तो जितनी भी विंडोज डिवाइसेस दुनिया के अंदर है के ऊपर जो भी करंट और फ्यूचर ऐप्स चलने वाले हैं वो सेम टाइप के चलने चाहिए, दोनों चल पाने चाहिए और हमारे को गैप ब्रिज कर देना है बिटवीन विंडोज 32 या विन 32 एंड यूडब्ल्यूपी यानी कि यूनिवर्सल विंडोज प्लेटफॉर्म एपीआईज। ठीक है, तो ये दो अलग अलग प्रकार के सिस्टम्स है। एपीआई क्या है आपका? Application program interface. It is a set of functions and procedures allowing the creation of applications that access the features और data of an operating system, application और अदर सर्विसेज। ठीक है, तो ये हो गया आपका एपीआई का डेफिनेशन यहाँ पे रख दिया है। बेसिक लेमैन टर्म्स के अंदर तो मैं आपको समझा ही चुका हूँ कि मेरा कंप्यूटर, आपका कंप्यूटर, इसका कंप्यूटर, उसका कंप्यूटर, इसका डिवाइस, उसका डिवाइस, इसका ऑपरेटिंग सिस्टम, उसका ऑपरेटिंग सिस्टम, सबके ऊपर वो ऐप्स चलने चाहिए, टेंशन हमारे को नहीं चाहिए उस प्रकार से। तो ये हो गई बात प्रोजेक्ट रीयूनियन के बारे में। होमवर्क आपको समझ में आ चुका है कि रीयूनियन आइलैंड के बारे में चार पांच प्यारी प्यारी बातें आप लोग निकाल के बताने वाले हैं। सारी चीजें आपके नोट्स के अंदर अवेलेबल है, सब चीज पढ़ा चुके हैं आपको, परिश्रम टेस्ट सीरीज में कवर करवा चुके हैं, जिज्ञासा में कवर करवा चुके हैं। अगर बाई चांस आपका नहीं कवर हुआ हो तो पक्की बात आपको कमेंट कर देना है, क्योंकि ये सारी चीज़ों के ऊपर ऐतिहासिक चीज़ें होने लग रही है ये। और रीयूनियन आइलैंड के अंदर तो इंडिया और फ्रांस ने पहली बार मिलकर मिलिट्री एक्सरसाइज साथ में करी थी, तो वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जो हमने रिविजन के लेक्चर्स में भी कवर करवाई थी। उम्मीद करता हूँ कि आप इसकी इंपॉर्टेंस समझ चुके हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, प्यूनिटस सैंक्टस, ये टर्म न्यूज में देखा गया है। इस प्रकार के विचित्र विचित्र टर्म UPSC उठा के पेपर में डाल देती है और आपको पूछती है बताओ क्या है ये। ये invasive plant species found in Andhra Pradesh है। ये new species of small fresh water species discovered in Tamil Nadu है, राइट। ये प्लांट है used for extracting medicine for treatment of kala azar. ये नया बनाना वैरायटी है discovered in Andaman Nicobar island. Punitus sanctus क्या है ये आपको बता देना है। सैंक्टस वर्ड यहाँ पर यूज करा जाने लग रहा है, सैंक्टस तो सैंक्टिटी वगैरह से थोड़ा सा एसोसिएटेड लगने लग रहा है, थोड़ा सा प्यूरिटी वगैरह से एसोसिएटेड लगने लग रहा है। तो अगर प्यूरिटी वगैरह से थोड़ा सा एसोसिएटेड लगने लग रहा है तो कौन सी चीज़ इसके अंदर जो है फिर फिट बैठ सकती है, उसके बारे में थोड़ा सा सोचने का प्रयास करिए। जो भी आपका आंसर है उसको आप लॉक कर दीजिए। आंसर इस क्वेश्चन का है बी, नई फिश वेराइटी है, फ्रेश वाटर फिश वेराइटी जो कि तमिलनाडु के वेलनकन्नी टाउन के अंदर लोकेट करी गई है। वेलनकन्नी बहुत ही इंपॉर्टेंट टाउन है, होली टाउन माना जाता है, पिलग्रिमेज टाउन माना जाता है, इसीलिए वहां पर वो जो सैंक्टस वर्ड है यानी कि सैंक्टिटी वाला एरिया है, पावन एरिया है, शुद्ध इलाका है, प्योर इलाका है, रिलीजियस इलाका है, होली इलाका है, को ध्यान में रखते हुए वर्ड सैंक्टस को यूज करा गया है, नाम के अंदर प्यूनिटस सैंक्टस डाल दिया है, राइट। तो देख लीजिए नई species of small fresh water fish है विच बिलोंग्स टू फैमिली, इसका नाम नहीं ले पाऊंगा मैं, स्मॉल वाटर बॉडी के अंदर पाई गई है वेलनकन्नी के अंदर, इसको हमने टोटल टोटल कवर करवाया है। The Punitus species are also known as Paral in Kerala, Kende in Tamil Nadu, they are purely fresh water species, right. Species richness काफी ज्यादा है केरला तमिलनाडु के अंदर, इन प्रकार की स्पीशीज आपकी पाई जाती है। इसी पॉइंट के ऊपर मैं आपको बताना चाहूँगा कि स्पीशीज रिचनेस का मतलब बेसिकली जैसे हम समझ रहे हैं वही होता है कि स्पीशीज की पॉपुलेशन कहाँ पर कितनी कितनी ज़्यादा अवेलेबल है, अगर अच्छे से अवेलेबल है, अच्छी मात्रा में अवेलेबल है, स्पीशीज रिचनेस के बारे में बात आ जाएगी। But at the same time आपको पक्का डेफिनेशन मालूम होना चाहिए, जो कि निशांत सर ने इकोलॉजी एनवायरनमेंट के अंदर कवर करवाया भी है, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। What is the correct technical definition of species richness, ये आप मेरे को बताएंगे। एक बहुत ही प्यारा कॉन्सेप्ट मैं आपको बताता हूँ, उसके बारे में भी आप पढ़ेंगे। रैपोपोर्ट्स रूल, जैसे पासपोर्ट होता है तो पासपोर्ट का पोर्ट याद कर लो, पास हटा दो, वहां पे रैपो डाल दो, तो रैपोपोर्ट्स रूल होता है। रैपोपोर्ट्स रूल क्या बोलता है कि जो आपकी स्पीशीज़ है, राइट, तो अगर आपकी हायर एल्टीट्यूड की स्पीशीज़ है तो वो उनका जो लोकेशन है अक्रॉस द हायर एल्टीट्यूड काफ़ी ब्रॉड एरिया के अंदर देखने को मिलता है, और जो लोअर लैटिट्यूड की स्पीशीज़ है generally concentrated in the lower latitude ही रहती है, ज़्यादा बहुत बड़े लैटिट्यूड के रेंज के अंदर वो दिखाई नहीं देती है। ये प्रकार का रूल जो है वो आपका रैपोपोर्ट्स रूल है। ये सारी चीज़ें एसोसिएटेड आपस में लिंक्ड चीज़ें हैं। तो स्पीशीज़ रिचनेस का डेफिनेशन क्या है वो आप लोग बताएंगे, और रैपोपोर्ट्स रूल मैंने आपको समझाया है, लेकिन आप खुद भी पढ़ेंगे उसको और उसके बारे में दो तीन प्यारे प्यारे लाइनें आप जरूर कमेंट करके बताएंगे कि हाँ रैपोपोर्ट्स रूल हमने भी पढ़ लिया और हमारे को श्योर समझ में आ चुका है। तो अगर एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आया एलेन्स रूल, रैपोपोर्ट्स रूल या जितने भी एनवायरनमेंट से रिलेटेड रूल्स है, लॉज है जो कि आपने पढ़ रखे, उनको रिवाइज कर लीजिएगा और उसके अंदर से आप अच्छे अच्छे से तरीके से आंसर को मार्क करके आइएगा UPSC के प्रीलिम्स 2020 एग्जामिनेशन के अंदर। तो ये news fish is now deposited with government of India museum, zoological survey of India को दे दिया गया है पुणे के अंदर, right. Zoological survey of India को बहुत पुरानी ऑर्गेनाइजेशन है, उसका हेडक्वार्टर्स कहाँ है, कब उसको एस्टेब्लिश करा था, क्यों एस्टेब्लिश करा था, क्या करने के लिए एस्टेब्लिश करा था, ये सारी चीज़ें आपको मालूम होनी चाहिए। जैसे इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के बारे में मालूम होना चाहिए, वैसे ही आपको जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के बारे में मालूम होना चाहिए। जैसे रैपोपोर्ट्स रूल मालूम होना चाहिए, वैसे एलन रूल मालूम होना चाहिए। स्पीशीज रिचनेस क्या है वो भी आपको मालूम होना चाहिए। रीयूनियन आइलैंड क्या है वो भी आपको मालूम होना चाहिए। तो ये थोड़ा सा आधी घंटे का मैंने आपको काम दिया है जिज्ञासा के साथ एसोसिएटेड। जिज्ञासा तो आपको करवा ही रहा हूँ, प्लस आपकी भी जिज्ञासा जलाने की कोशिश कर रहा हूँ। देखिए प्यारी सी फिश है, फ्रेश वाटर वेराइटी है, भूलिएगा मत, ठीक है ना। सैंक्टस है, सैंक्टिटी है, तो हमेशा मंदिर के साथ फ्रेश वाटर ही एसोसिएटेड रहता है। जनरली कोई भी टेम्पल के साथ या श्राइन के साथ या रिलीजियस प्लेस के साथ फ्रेश वाटर ही एसोसिएटेड रहता है। उसी प्रकार से ये फिश भी फ्रेश वाटर के साथ एसोसिएटेड है। Moving to the last question, तीन स्टेटमेंट दिए हैं, आपको बताना है कौन सी बीमारी से रिलेटेड ये तीन स्टेटमेंट है। ये एक जेनेटिक डिसऑर्डर है caused by abnormal cell division, it results in a extra chromosome in pair 21, flattened face, short neck and protruding trunk are one of the symptoms. तो ये तीन स्टेटमेंट आपको दिए गए हैं, आपको बताना है ये तीनों स्टेटमेंट कौन सी डिजीज से रिलेटेड है। अल्जाइमर से, पार्किंसन से, डाउन सिंड्रोम से या टर्नर सिंड्रोम से। जो भी आपका आंसर है उसको आप लॉक करेंगे, सोच समझ के लॉक करिएगा। आंसर इस क्वेश्चन का है आपका डाउन सिंड्रोम।
बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुआ है, बॉम्बे हाईकोर्ट ने रिजेक्ट कर दिया plea for the termination of 24 weeks foetus with Down syndrome. मालूम पड़ा कि माँ के गर्भ के अंदर जो बच्चा है वो डाउन सिंड्रोम, डाउन सिंड्रोम के साथ मतलब वो आने वाला है। तो उन्होंने एप्लीकेशन करी कि हम इसको टर्मिनेट कर देना चाहते हैं, बॉम्बे हाईकोर्ट ने रिजेक्ट कर दिया पिटीशन कि नहीं भाई अलाउड नहीं है, राइट। तो पॉइंट ये है कि अब ट्विंस है, week pregnant with twins to allow her to terminate one of the foetuses, तो उसको एक फीटस को मतलब जो है टर्मिनेट कर देना था, बट बॉम्बे हाईकोर्ट ने डिसअलाउ कर दिया है। इसी पॉइंट के ऊपर मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूं कि जो हमारा medical termination of pregnancy act 1971 का कानून है उसको अमेंड करने के लिए 2020 के अंदर अभी बिल लेकर आया गया है। तो वो बिल के अंदर क्या-क्या चेंजेस करे जाने लग रहे हैं, यानी कि ओरिजिनल कानून के प्रावधान प्रोविजंस क्या है और नए बिल के प्रावधान प्रोविजंस क्या है, ये हमें मालूम होना चाहिए। ये चीज़ हमने पहले डिस्कस कर रखी है इन परिश्रम जिज्ञासा। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि जो मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ बिल 2020 के 1 2 3 4 5 मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कि हाँ उसमें चेंज कर रहे हैं, डेफिनेशन क्या होगा, कब तक टर्मिनेशन कर सकते हैं, कौन टर्मिनेशन कर सकता है, तो तीन चार मेजर चेंजेस करे जाने लग रहे हैं। वो तीन चार मेजर चेंजेस क्या करे जाने लग रहे हैं वो आप अपने नोट्स, नॉलेज या गूगल के अंदर से जरूर निकाल के रिवाइज कर लीजिएगा, क्योंकि क्वेश्चन आपको आ सकता है। अब मैंने तो पूरा आपका पूरा डिटेल आपको डाउन सिंड्रोम को उठा के यहाँ पर दे दिया है। जेनेटिक डिसऑर्डर है, अब नॉर्मल सेल डिवीजन हुआ है, क्रोमोसोम्स के अंदर कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हुई है। जिन चिल्ड्रंस को या अडल्ट्स को डाउन सिंड्रोम होता है उनके फेशियल फीचर्स थोड़े से अलग प्रकार से हो जाते हैं, flat face, small head, short neck, protruding tongue, इस प्रकार से आपको देखने को मिलते हैं। और अन्य फीचर्स क्या है वो भी मैंने आपको सारे सारे बता रखे हैं। ह्यूमन सेल्स के अंदर जनरली 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम रहते हैं, one chromosome in each pair comes from father and from the mother. अब जो 21, 21 वाला जो क्रोमोसोम, क्रोमोसोम नंबर 21 है, राइट, उसके अंदर यदि अबनॉर्मल प्रकार का सेल डिवीजन हो जाता है तो हो जाती है हमारे को प्रॉब्लम, राइट। तो अबनॉर्मेलिटीज की वजह से there is an extra partial और फुल क्रोमोसोम 21। तो एक बात ऐसी है कि अगर मैं लेमैन टर्म्स के अंदर बोलूं तो अगर 23 पेजेस का जेरोक्स निकालना था तो हो ये गया है कि पेज नंबर 21 या तो आधा अधूरा आ गया है या एक्स्ट्रा आ गया है, समथिंग लाइक that हो चुका है। As a result of which आपका डॉक्यूमेंट जो है वो थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक है। मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, लेकिन लेमैन टर्म्स के अंदर मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि जैसे मैं हूँ, अगर सपोज कर लीजिए कि मेरा ही कोई क्रोमोसोम बराबर नहीं चलता है, राइट, फॉर एनी रीजन, तो उसका मतलब क्या होगा कि there will be some problems, I will be not be able to function like you know how the normals normal people around me are able to function. That is what is happening in the Down syndrome. So trisomy 21, तो ये तीन अलग-अलग प्रकार के डाउन सिंड्रोम है, थ्री जेनेटिक वेरिएशंस आपको बता रखे हैं कि क्या है कि ट्राइसोमी 21 क्या है, मोजेक डाउन सिंड्रोम क्या है, as well as translocation Down syndrome क्या है। और हर एक चीज के अंदर कि there are three copies of chromosome 21, person has only some cells with an extra copy of chromosome 21, यानी कि केवल कुछ सेल्स के अंदर एक्स्ट्रा कॉपी है, बाकी सेल्स नॉर्मल है, right. 21 becomes attached on to another chromosome before और एट कंसेप्शन। तो ये तो तीनों है, trisomy 21, mosaic Down syndrome as well as translocation Down syndrome.
ये तीनों क्या क्या है ये आपको मालूम होने चाहिए। कोई बिहेवियर या एनवायरमेंटल फैक्टर्स की वजह से डाउन सिंड्रोम नहीं होता है, ये मतलब एक मतलब बस भगवान का क्रिया हुआ चीज़ है जिसका अब इसका मतलब जो है प्रॉब्लम जो है आगे जो व्यक्ति है उसको थोड़ा सा झेलनी पड़ती है। There is no way to prevent Down syndrome, उसको नहीं ठीक करा जा सकता है। रिस्क क्या है? Advancing maternal age, mother chances of giving birth increases with age because older eggs have a greater risk of improper chromosome division. तो अगर बहुत बड़ी एज के बाद अगर प्रेगनेंसी होती है, कंसेप्शन होता है और बच्चा पैदा होता है तो रिस्क ऑफ डाउन सिंड्रोम बढ़ जाता है। तो वही सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आपको काम देखना चाहिए। Being carriers of the genetic translocation for Down syndrome, right? Both men and women can pass the genetic translocation for Down syndrome onto their children. Having had one child with Down syndrome, अगर है आपको ऑलरेडी किसी बच्चा है आपका जिसमें डाउन सिंड्रोम है तो गोइंग अहेड वापस से पॉसिबिलिटी रहती है कि जो अगर आपकी सेकंड ऑफस्प्रिंग होती है तो उसको भी डाउन सिंड्रोम हमारे को देखने को मिल सकता है। ट्रीटमेंट ये है कि childhood intervention, screening for common problems, medical treatments, good family environment और एक अच्छा माहौल, इकोसिस्टम बनाकर देना उस बच्चे के लिए, उस अडल्ट के लिए इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तब जाके डाउन सिंड्रोम को जो है टैकल करा जा सकता है। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपके साथ डिस्कस कर दी। मई 26 का हिंदू का आर्टिकल है जिसको आपको पढ़ना चाहिए। आपको ये अगर प्रकार की चीज़ें के बारे में बात करी जाए, abnormal cell division, chromosome pair 21, जैसे ही आपने एग्जाम के अंदर देखा, आपको और कुछ पढ़ना नहीं चाहिए, आपको मालूम पड़ जाना चाहिए कि डाउन सिंड्रोम के बारे में बात करने लग रहे हैं। अल्जाइमर्स अलग मैटर है, पार्किंसंस अलग मैटर है और टर्नर्स अलग मैटर है, राइट। मैंने आपको होमवर्क दिए हैं पाँच छः टाइप के, वो आपसे उम्मीद करता हूँ कि आप उनको रिवाइज जरूर करके कमेंट जरूर करेंगे। अच्छी अच्छी बातें आपको बताना चाहूँगा। At the end, stop waiting for things to happen, go out and make them happen. हर बार मैं आपको एक ही चीज़ बोलता हूँ, push yourself, push yourself, push yourself, क्योंकि जब आप अपने आप को पुश करेंगे तब आप ऊंचा पहुंचेंगे, तब आप आगे बढ़ेंगे, तब आपकी रफ्तार बढ़ेगी, तब आपकी ऊंचाई बढ़ेगी, तब आपका कद बढ़ेगा, तब आपका एग्जाम क्लियर होगा। और at the end of the day CivilsTap की पूरी फैमिली का केवल एक, एक ऑब्जेक्टिव है कि आप अपने आप को पुश करें, अपने आप से मेहनत करवाएं और अपना सपना पूरा करें और आगे बढ़े लाइफ के अंदर। Thank you very much, all the very best. हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और हमारे ऐप को डाउनलोड जरूर करिएगा। Thank you very much, all the very best, जय हिंद।